मित्रों जय माता दी, आप देख रहे हैं Dharma Shiksha. मित्रों आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं Vahan Muhurt जो कि नवंबर 2024 में रहने वाले हैं उसके बारे में। वाहन आपका किसी भी प्रकार का हो सकता है, किसी की साइकिल हो सकती है, किसी की मोटरसाइकिल हो सकती है, car, bus, truck, jeep, tractor, JCB machine, कुछ भी हो सकता है। जो कोई व्यक्ति वाहन खरीदता है वो अक्सर ही पूरे परिवार के साथ इस पर सफ़र भी करता है। तो ऐसे में हम जब भी यात्रा करते हैं तो हमारी यात्रा मंगलमय रहे ऐसी ही कामना करते हैं। साथ ही ज़्यादातर लोग तो लोन लेकर वाहन खरीदते हैं। तो इन सभी परिस्थितियों में क्या होता है कि आपको अच्छे मुहूर्त में ही वाहन खरीदना अति आवश्यक हो जाता है। तो एक अच्छे मुहूर्त में आपको वाहन खरीदना चाहिए। वाहन खरीदने का मुहूर्त मैं आपको बताऊं उससे पहले ये जानना जरूर आवश्यक है कि किन किन परिस्थितियों में तो वाहन नहीं खरीदना चाहिए बिल्कुल भी, तो वो नोट कर लीजिए पहले। शनिवार और मंगलवार, वार में ऐसे दो वार हैं जिसमें आपको वाहन बिल्कुल भी भूल कर भी नहीं खरीदना चाहिए। राहु काल हर रोज के ही कुछ समय के लिए आता है। राहु काल की जानकारी आपको हमारे चैनल पे पंचांग के वीडियो में एक दिन पहले मिल जाएगी, राशिफल के वीडियो में भी मैं राहु काल बताया करता हूँ, उसमें भी मिल जाएगी। उससे आप जान सकते हैं कल राहु काल किस समय है। तीसरा, भद्रा यानी कि विष्टिकरण, जब जब रहे तब तब भी आपको वाहन नहीं खरीदना चाहिए। भद्रा की जानकारी भी आपको पंचांग के वीडियो में एक दिन पहले ही मिल जाती है। साथ ही आपकी राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें या बारहवें भाव में नहीं होना चाहिए जिस दिन आप वाहन खरीद रहे हैं। मान लीजिए अमुक दिन बहुत ही अच्छा मुहूर्त है, मैंने भी आपको बताया, लेकिन आपकी राशि से चंद्रमा चौथे, आठवें या बारहवें भाव में है तो ये मुहूर्त सबके लिए तो अच्छा है लेकिन आपके लिए अच्छा नहीं है। आपको इस दिन Vahan Muhurt से बचना चाहिए, इस Vahan Muhurt से। ऐसे में आपको वाहन इस दिन नहीं खरीदना चाहिए। इसके अलावा जब जब पंचक चले तब तब भी आपको वाहन नहीं खरीदना चाहिए। आइए लगे हाथों जान लेते हैं पंचक कब से कब तक रहने वाला है नवंबर 2024 में। तो शनिवार 9 नवंबर 2024 को रात्रि के आठ बजकर बीस मिनट से पंचक आरंभ होगा। इसकी समाप्ति होगी बुधवार 13 नवंबर 2024 को रात्रि के एक बजकर सैंतालीस मिनट पे। अर्थात मोटा मोटा आप ये समझ लीजिए कि शनिवार 9 नवंबर से लेकर बुधवार 13 नवंबर तक पंचक रहने वाला है। इसमें कोई भी वाहन नहीं खरीदा जाएगा। अब आइए मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। इस माह में तीन लंबे समयों के लिए मुहूर्त बन रहे हैं, इसके अलावा भी कम समय के लिए मुहूर्त बनेंगे, उनको बताना संभव नहीं है। तो तीन मुहूर्त आपको मैं बताता हूँ इस वीडियो में। अगर आपको ये मुहूर्त सूट ना करे, हो सकता है कई लोगों की अपनी अपनी समस्या होती है, या फिर अपनी राशि के अनुसार आप चेक करवा के ही गाड़ी खरीदना चाहते हैं, अपने जिले राज्य के अनुसार मुहूर्त चाहते हैं, तो घबराने की कोई बात नहीं है। इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करना है। यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक सौ ग्यारह रुपये की दक्षिणा राशि जमा कराकर आप अपने लिए Vahan Muhurt निकलवा सकते हैं व्यक्तिगत तौर पे।
अब आइए मुहूर्तों की चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहला मुहूर्त बनेगा बुधवार 20 नवंबर 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः पंचमी और षष्ठी रहने वाला है। नक्षत्र क्रमशः पुनर्वसु और पुष्य रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर अहोरात्रि तक, अर्थात इस दिन जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे आप वाहन खरीद सकते हैं। दो चीज़ों का ध्यान जरूर रख लीजिएगा। इन पूरे दिन में राहु काल भी आएगा, राहु काल में खरीदने से बचिए। दूसरा, आपको बचना है अपनी चंद्रमा से चौथे, आठवें या बारहवें भाव में आपकी राशि चंद्रमा नहीं होनी चाहिए, इस बात का जोर ध्यान रखना है। दूसरा शुभ मुहूर्त बनेगा गुरुवार 21 नवंबर 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः षष्ठी और सप्तमी रहने वाला है। नक्षत्र क्रमशः पुष्य और अश्लेषा रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर रात्रि के सात बजकर उनचास मिनट तक। इस दिन भी लगभग जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे आप वाहन खरीद सकते हैं। यहाँ भी दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, पहला अपनी राशि से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान और दूसरा राहु काल का ध्यान। तीसरा शुभ मुहूर्त बनेगा गुरुवार 28 नवंबर 2024 को। इस दिन तिथि क्रमशः त्रयोदशी रहने वाली, पूरे दिन त्रयोदशी ही रहेगी और नक्षत्र और में चित्रा और स्वाति रहने वाला है। शुभ मुहूर्त का निर्माण होगा सूर्योदय से लेकर अहोरात्रि तक। इसमें भी आप जब से जब तक आपके यहाँ शोरूम खुला रहे आप वाहन खरीद सकते हैं। दोनों चीज़ों का ध्यान यहाँ भी रख लेंगे, पहला अपनी राशि से चंद्रमा की स्थिति का ध्यान और दूसरा राहु काल का ध्यान। तो ये तीन मुहूर्त जो लंबे समय के लिए बन रहे थे वो मैंने आपको बताया है। इसके अलावा भी छोटे मुहूर्त बनेंगे या व्यक्तिगत तौर पर आप मुहूर्त निकलवाना चाहते हैं तो इस व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। कॉल करने से बचना, लिखना है व्हाट्सएप पे Vahan Muhurt, अपने आप हमारी तरफ से आपको एक मैसेज आता है, उसमें बताया जाता है कि किन किन चीज़ों को आपको बताने की ज़रूरत है और दक्षिणा राशि आप कैसे जमा करवा सकते हैं। तो मिलते हैं इसी तरह के अन्य ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ, तब तक आप देखते रहिए Dharma Shiksha. जय माता दी।